नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम कुछ कंप्यूटर कंपोनेंट्स को देखेंगे जिनका उपयोग किसी खास विशेष कार्य के लिए किया जाता है। वैसे कुछ ऐसे प्राइमरी सेक्शंस के बुक में दे भी रखे हैं मॉडेम, हब और वेब कैमरा के बारे में। तो इस वीडियो के बनाने का मेरा मूल उद्देश्य है वैसे बच्चे जो इस विषय को मॉडेम, हब और वेब कैमरा को नहीं जानते हैं और वो इस वीडियो के माध्यम से उस विषय को सरल और सहज समझ सकें, यही मेरे वीडियो बनाने का मूल उद्देश्य है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि मॉडेम क्या है। मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है। अब यहाँ पे हार्डवेयर क्या है? वैसे आ, वैसे आ, जो कि हार्डवेयर को नहीं समझ पा रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि हार्डवेयर जिनसे हम देखने के साथ साथ टच भी करते हैं वो हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। कंप्यूटर्स के वैसे कंपोनेंट्स जिसको देखते तो हैं ही, उसको टच भी कर सकते हैं। जैसे हमारा माउस है, मॉनिटर है, सीपीयू है, कीबोर्ड है, जिसे हम देखने के साथ साथ उसे छू भी सकते हैं, तो वो हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। तो मॉडेम भी हम देखने के साथ उसको छू भी सकते हैं, तो मॉडेम हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। तो मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है जिसका कार्य कंप्यूटर को केबल या टेलीफोन के माध्यम से डेटा भेजने के लिए किया जाता है। मॉडेम कंप्यूटर या राउटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ता है। मॉडेम के द्वारा हम यूज करके, मॉडेम का हम यूज करके अपने मोबाइल पे इंटरनेट को हम एक्सेस कर सकते हैं, इंटरनेट हम चला सकते हैं। आप अगर मॉडेम का यूज़ नहीं कर रहे हैं, अगर आप मोबाइल से हॉटस्पॉट्स के थ्रू अगर आप अपने कंप्यूटर्स को वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करके नहीं जोड़ रहे हैं, अगर आप मॉडेम का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो या ब्रॉडबैंड कनेक्शंस का यूज़ नहीं कर रहे हैं, then how it is possible then can access the internet. तो यहाँ पे बातें आ जाती हैं कि इंटरनेट्स को अगर आपको इंटरनेट्स का यूज करना है तो मॉडेम एक डिवाइस है जो आपको मदद करता है कि इंटरनेट का संचार करने में। मॉडेम इंटरनेट का संचार करने में आपकी मदद करता है। मॉडेम इंटरनेट का संचार करने का कार्य करता है। A modem is a type of hardware device that is used to send data to a computer by a cable or a telephone. A modem connects a computer or router to broadband networks. Modem serve to communicate with the internet. यहाँ बातें आ भी गई कि मॉडेम जो है वो सर्व करता है, इंटरनेट का संचार करने का कार्य करता है, और मॉडेम जो हो जो है वो कंप्यूटर और राउटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ने का काम करता है। हमारा कंप्यूटर्स अगर इंटरनेट उस पर हम चल, चाहते हैं कि हमारा इंटरनेट हम एक्सेस करें, इंटरनेट को प्राप्त करें, तो इंटरनेट को प्राप्त करने के लिए हमें मॉडेम की ज़रूरत पड़ेगी। या तो हम कभी-कभी जैसे आज मॉडेम का अगर हम यूज़ नहीं करते हैं तो मोबाइल के थ्रू, वाईफाई के थ्रू उससे हम अपने कंप्यूटर्स को हॉटस्पॉट्स के थ्रू उस कंप्यूटर्स को हम अपने कंप्यूटर्स को जोड़ लेते हैं, या ब्रॉडबैंड कनेक्शन है तो फिर हम उसको जोड़ लेते हैं अगर हमारे पास राउटर है तो। तो इस प्रकार से अगर मॉडेम है तो भी मॉडेम एक डिवाइस है जो कि आपको इंटरनेट का संचार करने में मदद करता है। अब मॉडेम होता कैसा है, मॉडेम देखने में कैसा दिखता होगा, वैसे बहुत अधिकतर जानते होंगे बच्चे कि मॉडेम क्या है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ जो ऐसे नहीं जानते हैं। तो मॉडेम एक इस प्रकार से इसका लुक्स होता है, इस प्रकार से इसकी बनावट होती है। ये मॉडेम्स यूएसबी पोर्ट में भी लगता है। कुछ ऐसे मॉडेम होते हैं जिस मॉडेम्स को अगर हम रख देते हैं तो उसको हम बाकायदे जिस तरह आज देख रहे हैं कि हम मॉडेम्स को एक जगह रख दिए और उसको हम बाकायदे हॉटस्पॉट्स के थ्रू, वाईफाई के थ्रू उसको कनेक्ट करने का जो कार्य होता है, उसी प्रकार से यहाँ भी मॉडेम है कि एक मॉडेम है जो कि आपके यूएसबी पोर्ट में लगता है और वहाँ से आप उसको डायरेक्ट एक्सेस कर डायरेक्ट उसको लगा के इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। या ऐसा भी मॉडेम होता है कि आप एक जगह रख दिए और उसको आप उसको कनेक्ट कर लिए बाकायदे वाईफाई के माध्यम से। तो ये एक प्रकार से आपका मॉडेम हुआ। तो मॉडेम का ये आपको लुक्स देखने को मिला। अब बात करते हैं हब डिवाइस के बारे में। तो हब एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एक नेटवर्क कनेक्शंस को मल्टीपल कंप्यूटर में स्प्लिट करता है। अब जैसे मान लीजिए कि एक हब है, डिवाइस है, जो कि एक सेंटर्स पॉइंट पे रखा हुआ है। उस सेंटर्स पॉइंट जो हब रखा रहता है उसमें उसके उसमें बहुत सारे पोर्ट बने होते हैं। उस पोर्ट में हम क्या करते हैं कि कंप्यूटर्स के कंप्यूटर्स को नेटवर्क से जोड़ने के लिए हम उसमें मल्टीपल वायर्स को कनेक्ट करते हैं और मल्टीपल वायर्स जो होते हैं वो मल्टीपल वायर्स सारे सारे कंप्यूटर्स को नेटवर्क्स नेटवर्क्स प्रोवाइड करने में, नेटवर्क से कनेक्ट करने में कंप्यूटर्स की मदद करते हैं। तो hub is a device that split a network connection into multiple computers. यह एक डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के जैसा ही कार्य कर रहा है। मैंने आपको बताया है कि जैसे मतलब एक सेंटर में हमने इस हब डिवाइसेस को रख लिया और उस डिवाइसेस को थ्रू मोर देन कंप्यूटर्स को वायर के थ्रू कनेक्ट कर लिया नेटवर्क्स, उसमें क्या करने के लिए, नेटवर्क्स कनेक्शंस एस्टेब्लिश करने के लिए। जब एक कंप्यूटर इंफॉर्मेशंस के लिए रिक्वेस्ट करता है किसी एक नेटवर्क से या स्पेसिफिक कंप्यूटर से, तब उस रिक्वेस्ट को सेंड करता है। हब हब का इस्तेमाल मल्टीपल वायर्स को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, मैंने पहले भी बोला। A hub is a device that splits a network connections into multiple computers. It is like a distribution center. When a computer requests information from any one network or from a specific computer, then it sends the request that request. Hub is used to connect multiple wires.
यहाँ पे हब को एक बार हम देखेंगे भी तो अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पे जैसे देखिए ये हब है और इसके पीछे ये यूएसबी पोर्ट बना होता है। इस यूएसबी पोर्ट में हम वायर के थ्रू मल्टीपल्स कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर लेते हैं और उसमें नेटवर्क्स कनेक्शंस एस्टेब्लिश करने का कार्य करते हैं। जब कोई कंप्यूटर्स से रिक्वेस्ट आता है तो उसके रिक्वेस्ट को, उस रिक्वेस्ट को सेंड करने का काम यहाँ सेंट्रलाइज हब करता है। तो यहाँ हब जो है वो सेंटर्स पॉइंट्स हो गया डिस्ट्रीब्यूशंस का, जिससे कि मोर देन कंप्यूटर्स को जोड़ा गया वायर के मदद से और जिसके इसको जोड़ के हम इसमें नेटवर्क्स कनेक्शन एस्टेब्लिश किए। तो ये हमारा हो गया हब। अब हम बात करते हैं वेब कैमरा के बारे में। वेब कैमरा जिसे वेब कैम भी कहा जाता है। अब यहाँ पे वेब कैमरा जिसे वेब कैम भी कहा जाता है, यह एक इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस है। डिवाइस अगर देखें तो मुख्यतः input device, output device, processing device, लेकिन यहाँ पे ये जो मुख्यतः अगर देखें तो इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, तो ये मोड वेब कैमरा जो है वो इनपुट डिवाइस है। यह एक तरह का वीडियो कैमरा होता है जो कंप्यूटर के साथ यूएसबी केबल या ऑप्टिकल फाइबर केबल के साथ जोड़ा जाता है और यह कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से चल रही घटनाओं का लाइव प्रसारण करता है। यही वेब कैम का कार्य है। आजकल आप देख रहे होंगे कि हम सभी लैपटॉप में तो बाय डिफ़ॉल्ट आजकल उसमें वेब कैमरा आ रहे हैं, उसमें कैमरा आ रहा है, जिस कैमरे का काम हम लोग वीडियो कॉलिंग्स के वक्त कर लेते हैं या वीडियो कॉन्फ्रेंस, वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं, ऑनलाइन मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, उसमें फेस टू फेस हमको वार्ता करनी है, तो उस समय हमारा वो जो कैमरा है वेब कैमरा हमारी मदद करता है और वो वेब कैमरा मदद करता है। तो इस यहाँ एक तरह का वीडियो कैमरा ये होता ही है जिसको वेब कैम भी कहा जाता है, जो कि यूएसबी हमारा जो पोर्ट होता है उस यूएसबी पोर्ट में ये लगा होता है। A web camera is also called a web cam, is an input device. It is a type of video camera that is connected to computers via V S, USB cables or optical fiber cables, and it is live broadcast of events running through a computer network. This is the function of webcam. आप इसको कर आज के इस वीडियो में हम कुछ कंप्यूटर कंपोनेंट्स को देखेंगे जिनका उपयोग किसी खास विशेष कार्य के लिए किया जाता है।
वैसे कुछ ऐसे प्राइमरी सेक्शंस के बुक में दे भी रखे हैं मॉडेम, हब और वेब कैमरा के बारे में। तो इस वीडियो के बनाने का मेरा मूल उद्देश्य है, वैसे बच्चे जो इस विषय को मॉडेम, हब और वेब कैमरा को नहीं जानते हैं और वो इस वीडियो के माध्यम से उस विषय को सरल और सहज समझ सकें, यही मेरे वीडियो बनाने का मूल उद्देश्य है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि मॉडेम क्या है। मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है। अब यहाँ पे हार्डवेयर क्या है, वैसे आ, वैसे आ, जो कि हार्डवेयर को नहीं समझ पा रहे हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि हार्डवेयर जिनसे हम देखने के साथ साथ टच भी करते हैं वो हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। कंप्यूटर्स के वैसे कंपोनेंट्स जिसको देखते तो हैं ही, उसको टच भी कर सकते हैं, जैसे हमारा माउस है, मॉनिटर है, सीपीयू है, कीबोर्ड है, जिसे हम देखने के साथ साथ उसे छू भी सकते हैं, तो वो हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। तो मॉडेम भी हम देखने के साथ उसको छू भी सकते हैं, तो मॉडेम हमारा हार्डवेयर डिवाइस है। तो मॉडेम एक प्रकार का हार्डवेयर डिवाइस है जिसका कार्य कंप्यूटर को केबल या टेलीफोन के माध्यम से डेटा भेजने के लिए किया जाता है। मॉडेम कंप्यूटर या राउटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ता है। मॉडेम के द्वारा हम यूज करके, मॉडेम का हम यूज करके अपने मोबाइल पे इंटरनेट को हम एक्सेस कर सकते हैं, इंटरनेट हम चला सकते हैं। आप अगर मॉडेम का यूज़ नहीं कर रहे हैं, अगर आप मोबाइल से हॉटस्पॉट्स के थ्रू अगर आप अपने कंप्यूटर्स को वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करके नहीं जोड़ रहे हैं, अगर आप मॉडेम का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो या ब्रॉडबैंड कनेक्शंस का यूज़ नहीं कर रहे हैं, then how it is possible then can access the internet. तो यहाँ पे बातें आ जाती हैं कि इंटरनेट्स को अगर आपको इंटरनेट्स का यूज करना है तो मॉडेम एक डिवाइस है जो आपको मदद करता है कि इंटरनेट का संचार करने में। मॉडेम इंटरनेट का संचार करने में आपकी मदद करता है। मॉडेम इंटरनेट का संचार करने का कार्य करता है। A modem is a type of hardware device that is used to send data to a computer by a cable or a telephone. A modem connects a computer or router to broadband networks. Modem serve to communicate with the internet. यहाँ बातें आ भी गई कि मॉडेम जो है वो सर्व करता है, इंटरनेट का संचार करने का कार्य करता है, और मॉडेम जो हो जो है वो कंप्यूटर और राउटर को ब्रॉडबैंड नेटवर्क से जोड़ने का काम करता है। हमारा कंप्यूटर्स अगर इंटरनेट उस पर हम चल, चाहते हैं कि हमारा इंटरनेट हम एक्सेस करें, इंटरनेट को प्राप्त करें, तो इंटरनेट को प्राप्त करने के लिए हमें मॉडेम की ज़रूरत पड़ेगी। या तो हम कभी-कभी जैसे आज मॉडेम का अगर हम यूज़ नहीं करते हैं तो मोबाइल के थ्रू, वाईफाई के थ्रू उससे हम अपने कंप्यूटर्स को हॉटस्पॉट्स के थ्रू उस कंप्यूटर्स को हम अपने कंप्यूटर्स को जोड़ लेते हैं, या ब्रॉडबैंड कनेक्शन है तो फिर हम उसको जोड़ लेते हैं अगर हमारे पास राउटर है तो।
तो इस प्रकार से अगर मॉडेम है तो भी मॉडेम एक डिवाइस है जो कि आपको इंटरनेट का संचार करने में मदद करता है। अब मॉडेम होता कैसा है, मॉडेम देखने में कैसा दिखता होगा, वैसे बहुत अधिकतर जानते होंगे बच्चे कि मॉडेम क्या है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ जो ऐसे नहीं जानते हैं। तो मॉडेम एक इस प्रकार से इसका लुक्स होता है, इस प्रकार से इसकी बनावट होती है। ये मॉडेम्स यूएसबी पोर्ट में भी लगता है। कुछ ऐसे मॉडेम होते हैं जिस मॉडेम्स को अगर हम रख देते हैं तो उसको हम बाकायदे जिस तरह आज देख रहे हैं कि हम मॉडेम्स को एक जगह रख दिए और उसको हम बाकायदे हॉटस्पॉट्स के थ्रू, वाईफाई के थ्रू उसको कनेक्ट करने का जो कार्य होता है, उसी प्रकार से यहाँ भी मॉडेम है कि एक मॉडेम है जो कि आपके यूएसबी पोर्ट में लगता है और वहाँ से आप उसको डायरेक्ट एक्सेस कर डायरेक्ट उसको लगा के इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। या ऐसा भी मॉडेम होता है कि आप एक जगह रख दिए और उसको आप उसको कनेक्ट कर लिए बाकायदे वाईफाई के माध्यम से। तो ये एक प्रकार से आपका मॉडेम हुआ। तो मॉडेम का ये आपको लुक्स देखने को मिला। अब बात करते हैं हब डिवाइस के बारे में। तो हब एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एक नेटवर्क कनेक्शंस को मल्टीपल कंप्यूटर में स्प्लिट करता है। अब जैसे मान लीजिए कि एक हब है, डिवाइस है, जो कि एक सेंटर्स पॉइंट पे रखा हुआ है। उस सेंटर्स पॉइंट जो हब रखा रहता है उसमें उसके उसमें बहुत सारे पोर्ट बने होते हैं। उस पोर्ट में हम क्या करते हैं कि कंप्यूटर्स के कंप्यूटर्स को नेटवर्क से जोड़ने के लिए हम उसमें मल्टीपल वायर्स को कनेक्ट करते हैं और मल्टीपल वायर्स जो होते हैं वो मल्टीपल वायर्स सारे सारे कंप्यूटर्स को नेटवर्क्स नेटवर्क्स प्रोवाइड करने में, नेटवर्क से कनेक्ट करने में कंप्यूटर्स की मदद करते हैं। तो hub is a device that split a network connection into multiple computers. यह एक डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के जैसा ही कार्य कर रहा है। मैंने आपको बताया है कि जैसे मतलब एक सेंटर में हमने इस हब डिवाइसेस को रख लिया और उस डिवाइसेस को थ्रू मोर देन कंप्यूटर्स को वायर के थ्रू कनेक्ट कर लिया नेटवर्क्स, उसमें क्या करने के लिए, नेटवर्क्स कनेक्शंस एस्टेब्लिश करने के लिए। जब एक कंप्यूटर इंफॉर्मेशंस के लिए रिक्वेस्ट करता है किसी एक नेटवर्क से या स्पेसिफिक कंप्यूटर से, तब उस रिक्वेस्ट को सेंड करता है। हब हब का इस्तेमाल मल्टीपल वायर्स को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। मैंने पहले भी बोला, A hub is a device that splits a network connections into multiple computers. It is like a distribution center. When a computer requests information from any one network or from a specific computer, then it sends the request that request. Hub is used to connect multiple wires.
यहाँ पे हब को एक बार हम देखेंगे भी तो अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पे जैसे देखिए ये हब है और इसके पीछे ये यूएसबी पोर्ट बना होता है। इस यूएसबी पोर्ट में हम वायर के थ्रू मल्टीपल्स कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर लेते हैं और उसमें नेटवर्क्स कनेक्शंस एस्टेब्लिश करने का कार्य करते हैं। जब कोई कंप्यूटर्स से रिक्वेस्ट आता है तो उसके रिक्वेस्ट को, उस रिक्वेस्ट को सेंड करने का काम यहाँ सेंट्रलाइज हब करता है। तो यहाँ हब जो है वो सेंटर्स पॉइंट्स हो गया डिस्ट्रीब्यूशंस का, जिससे कि मोर देन कंप्यूटर्स को जोड़ा गया वायर के मदद से और जिसके इसको जोड़ के हम इसमें नेटवर्क्स कनेक्शन एस्टेब्लिश किए। तो ये हमारा हो गया हब। अब हम बात करते हैं वेब कैमरा के बारे में। वेब कैमरा जिसे वेब कैम भी कहा जाता है। अब यहाँ पे वेब कैमरा जिसे वेब कैम भी कहा जाता है, यह एक इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस है, डिवाइस अगर देखें तो मुख्यतः input device, output device, processing device, लेकिन यहाँ पे ये जो मुख्यतः अगर देखें तो इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, तो ये वेब कैमरा जो है वो इनपुट डिवाइस है। यह एक तरह का वीडियो कैमरा होता है जो कंप्यूटर के साथ यूएसबी केबल या ऑप्टिकल फाइबर केबल के साथ जोड़ा जाता है और यह कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से चल रही घटनाओं का लाइव प्रसारण करता है। यही वेब कैम का कार्य है। आजकल आप देख रहे होंगे कि हम सभी लैपटॉप में तो बाय डिफ़ॉल्ट आजकल उसमें वेब कैमरा आ रहे हैं, उसमें कैमरा आ रहा है, जिस कैमरे का काम हम लोग वीडियो कॉलिंग्स के वक्त कर लेते हैं या वीडियो कॉन्फ्रेंस, वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं, ऑनलाइन मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, उसमें फेस टू फेस हमको वार्ता करनी है, तो उस समय हमारा वो जो कैमरा है वेब कैमरा हमारी मदद करता है और वो वेब कैमरा मदद करता है। तो इस यहाँ एक तरह का वीडियो कैमरा ये होता ही है जिसको वेब कैम भी कहा जाता है, जो कि यूएसबी हमारा जो पोर्ट होता है उस यूएसबी पोर्ट में ये लगा होता है। A web camera is also called a web cam, is an input device. It is a type of video camera that is connected to computers via V S, USB cables or optical fiber cables, and it is live broadcast of events running through a computer network. This is the function of webcam. आप इसको वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।